नमस्कार दोस्तों मैं आपका मित्र मृत्तुन्जय मिश्या आप लोग के सामने अपने चैनल के साथ माइड मास्ट्री फ्रम पूर माइड तू सुपर माइड अब मैं आपको यह बता हूँगा कि यह वीडियो किस बात पर आधारित है इस वीडियो में चार एक्ससाइज बताई जाएंगे जिसके नियमित प्रयोग से आपका दिमाग विक्सित होगा और इस्ट्रेस नीद ना आना आदी मानसिक जो बीमारियां हैं उनका इलाज भी असानी से होगा उनको टैकल करने में आपको मदद मिले तो हमेशा की तरह हम श को एक्टेम महान व्यक्ति वह होता है जो उन पत्थ्रों से अपनी नीव की बुनियाद रखता है जो उस पर फेके जाते हैं तो दोस्तों आज का एपिसोड शुरू करते हैं इन वीडियो के साथ कौर से देखेगा यह आपके लिए काफी कारगर साबित होंगे वीडियो वन की एक्सरसाइज आप देखेए दोनों हाथों को आप ज्यान मुद्रा में रख सकते हैं तथा नंगे पैर घास पे खड़े होके आपको सांस रोखे आकाश की तरफ देखना है बिना पलके जपकाए हो सके तो ज्यादा अच्छा है एक मिनट से शुरुआत करि और धीरे धीरे बढ़ाते जाएं यह आपके दिमाग में शांती तथा दिमाग को विक्सित करेगा काफी प्रभावशाली एक्सरसाइज है यह इस्ट्रस के रिलीव में यह काफी मदद करती है और धीरे धीरे आप आएंगे कि आपके अंदर शांती आती जा रही है एक्सरसाइस नमबर टू इसमें दोनों उंगलियों को इस तरह से राइट और लेफ को आपको पहले क्लॉकवाइस गुमाना है और उसके बाद थोड़ी देर बाद एंटी क्लॉकवाइस गुमाना है आप क्या सकतें दस बार क्लॉकवाइस गुमाना है और दस बार एंटी क्लॉकवाइस गुमाना है ऐसा पास से दस बार करें तो आपके दिमाग को विक्सित होने में कोई नहीं रोप पाएगा काफी प्रभावशाली एक्सेसाइज है एक्सेसाइस नमबर थ्री इसमें अपने कान के नीचे वाले पार्ट को पहले आगे की तरफ उसी तरह दूसरे कान को जब आगे ले जाएंगे पीछे की तरफ फिर इसको पीछे की तरफ और इस कान को आगे की तरफ इस तरह से 10 से 20 बार करना आपको relaxation आता है इससे mind relax होगा और काफी अच्छा लगेगा कुछ दिनों की practice के बाद आपको यकीन मानिए करके देखिए लगेई के जाको जाफिए भ्हास हो और Sacred Heart Lord कोось द pumped ason Z terribly अच्छा लगेखिए अच्छा से को यकी Newton직मा सुना क्थटावेश asonakiiman시면 पूले अच्छा आपको यक ​​amश्यों ढो होगा व doğru दो सककी है वगेशित आपको आपको यक्या dedic intendापको शुच्छ Państwo हमारी last exercise, उसमें आखों के किनारे को पहले clockwise घुमाना है, दोनों हातों से, फिर उसको anti-clockwise घुमाना है, फिर किनारों को clockwise, anti-clockwise दोनों हातों से करेंगे, फिर आखे बन करके ऊपर वाले पार्ट को clockwise और anti-clockwise, सोने से पहले यह exercise करना अतिलाबकारी है अच्छी निद्रा आएगी और सो के उठने के तुरंट बात अगर आप यह exercise करते हैं तो आलस और नीन भाग जाएगा तथा इस्ट्रेस ड्रिलिवेंट में भी यह काम आती है कामगर है तो दोस्तों इन सब exercise को करिए और लाभानवित होईए और support करिए like करिए subscribe करिए and have a blessed life